वीडियो लेके आई हूँ जिसमें आपकी बहुत सारी नॉलेज बढ़ेगी। इस पूरी जो वीडियो है उसमें आप देखेंगे कि आपको छोटे छोटे से सेंटेंसेस जो हैं वो पढ़ने को मिलेंगे। मैं इनका मतलब भी आपको बताऊंगी और साथ ही आ, ये छोटे छोटे से सेंटेंसेस हैं आपको एक सिंपल कमांड्स के रूप में भी आप दे सकते हैं और डेली रूटीन में इन सारे वर्ड्स की आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं इन सेंटेंसेस की, ताकि आपकी जो वोकेबलरी है वो बढ़े और साथ ही आपकी जो बोलने की कैपेबिलिटी है वो भी बढ़े। तो चलिए शुरू करते हैं। Number one is eat well, अच्छे से खाओ। स्टैंड अप, खड़े हो जाओ। गेट इन, अंदर आओ। सिट डाउन, बैठ जाओ। गेट आउट, बाहर जाइए। कम हियर, इधर आइए। गो अहेड, आगे बढ़िए। टेक केयर, ध्यान रखिए। नील डाउन, बैठ जाइए। सी यू, ये सी यू जो टर्म है ये हम बाद में मिलते हैं या फिर मिलते हैं, इस तरह से इस टर्म में भी यूज़ करते हैं। जैसे हम कभी कभी किसी को सी ऑफ करने जाते हैं तो बाय बाय सी यू ऐसे करके जब हम किसी से बाहर फ्यूचर में दोबारा मिलने की एक्सपेक्ट करते हैं तो वहाँ पे भी ये टर्म यूज़ होता है। प्ले वेल यानी अच्छे से खेलो। Please sorry. Say loudly, well done, sit here. ये बहुत ही नॉर्मल से जनरल टर्म्स हैं जो आमतौर पर हम डेली रूटीन में यूज़ करते हैं। बस ज़रूरत है इन्हें सही जगह पर यूज़ करने की और सही तरह से प्रोनाउंसिएट करने की। Take down, stop that, thank God, be silent. Next है नेवर माइंड। नेवर माइंड को बोलते हैं ध्यान मत दो। स्टॉप वरी यानी चिंता मत करो। चीयर अप, उसके लिए उत्साहित, उसको उत्साहवर्धन करो। लाउडर प्लीज़ यानी जब कोई स्लो बोलता है तो हम उसके लिए बोलते हैं लाउडर प्लीज़ यानी थोड़ा सा और तेज़ बोलिए। बी हैप्पी, रीड अलाउड यानी ज़ोर से पढ़िए। वॉक फास्ट यानी जल्दी जल्दी चलिए। स्टॉप राइटिंग, ये आमतौर पर जब हम मैं आप लोगों का एग्ज़ाम लेती हूँ या कोई टाइम बाउंड प्रोसेस होती है <clears throat> तो जब उसका टाइम फिनिश हो जाता है तब मैं आपको बोलती हूँ ना कि स्टॉप राइटिंग यानी अब लिखना बंद कर दो। आई रिमेंबर यानी मुझे याद है। रीड साइलेंटली, जब आप लोग तेज़ तेज़ क्लास में पढ़ते हो तो मैं आप लोगों से बोलती हूँ ना कि रीड साइलेंटली, अपने मन मन में पढ़िए और बिल्कुल चुपचाप पढ़िए। ट्राई अगेन यानी दोबारा कोशिश करो। से आंसर अगेन प्लीज़ यानी दोबारा करिए इसे। Come near, please wait, write quickly, quickly का मतलब होता है जल्दी से यानी जल्दी जल्दी लिखो। Come later, come inside, inside का मतलब मैंने आपको बताया था अंदर की तरफ आना। बी पेशेंट, पेशेंट का मतलब धैर्य बनाए रखना यानी धैर्य बनाए रखो।
Sit here, stand here, don't write, call her, don't go, ask him यानी उससे पूछो, आस्क का मतलब पूछना, स्टे here, stay का मतलब रुकना यानी यहाँ पर रुको, हर नेम यानी उसका नाम, गो बैक पीछे जाओ, राइट डाउन लिखना शुरू करो, जस्ट लिसन केवल सुनो, स्टॉप टॉकिंग बोलना बंद करो, मूव असाइड एक तरफ हो जाओ, वेट here यहाँ पे इंतज़ार करो, मूव अहेड आगे बढ़ो, गेट रेडी तैयार हो जाओ, कम फॉरवर्ड यानी आगे आओ, बी रेडी तैयार रहो, लीव इट छोड़ दो, गेट इन अंदर आओ, कैरी ऑन यानी करते रहो। आस्क हिम, आस्क का मतलब अभी बताया था ना, पूछना यानी उससे पूछो, गेट अप यानी उठ जाओ, स्पीक लाउडली यानी तेज बोलो, एज यूजुअल यानी पहले की तरह, नो थैंक्स मतलब नहीं धन्यवाद, get out, come on, get in, stop here, shut up, sign here, I know, get lost, follow me यानी फॉलो का मतलब होता है अनुसरण करना, यानी मेरे पीछे पीछे आओ <clears throat> यानी ये जैसा मैं कर रही हूँ वैसा ही करो। वेल सेड यानी बहुत अच्छा कहा। Tell me, be good, repeat it, repeat का मतलब दोहराना यानी इसको फिर से कहो। बी साइलेंट यानी चुपचाप रहो। डोंट फॉरगेट, फॉरगेट का मतलब भूल जाना, तो इसे मत भूलना। तो बच्चों ये सारे कमांड्स थे, आप इनको दो तीन बार अच्छे से देख लीजिए और बोलने की प्रैक्टिस करिए और सिचुएशंस क्रिएट करिए जहाँ पर ये सारे टर्म्स का आप यूज़ कर सकते हो। आपको बहुत मज़ा आएगा और बहुत सारी नई चीज़ें सीखने को भी मिलेंगी। ठीक है, अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे आपका नॉलेज इन्हांस करने के लिए। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त मुझे, मैं Pooja Pathak, bye bye. Video अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा चैनल को, और ज़्यादा से ज़्यादा इसको वीडियो को शेयर करिए और लोगों से सब्सक्राइब करवाइए। मिलते हैं आगे अगली वीडियो में। Bye bye.